नमस्कार दोसों, आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है। दोसों आपको बता दें कि 26 जून के शुर्वर 11 बुझे से। जियां दोसों यह श्रमय शी आपके जुनकाल में भगवान शनी देप के शुर्वाशी बड़े चमतकार होने वाले हैं। जियां दोसों, दरशल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह श्रमय शनी वार का दिन होगा। अर्थात शनी देप का दिन होगा। जियां दोसों और निके श्राथ यह में गणों की भी कुछ यह सी इस्तिती बन रही हैं। जिनके कारण गजब का दुल्लब शन्योग बन होंगी। आपके पारुजुन में भी जो भी नौग जोग चल रहे हैं। दोस्तों वे श्रमाप्त होंगी। आपको बता दें कि यह में कुछ यह सी इस्तिती बनेगी। जिनके कारण आपकी जुनकाल शी श्रमी परकार की परेश्यानियां भी खत्म होने वाली है। जिया दोस्तों आपको बचाते कि यह में भग्वावन श्रम्डेव का श्रबाट शी आप का श्रमें बहुत यचा रहने वाले हैं। दोस्तों इसकी मे आपका भी लगह न का जिया श्रमे का बहुत हिद्र पुंतने के शी उपियोग में लाने का जी है दोसों दोसों आश्य में आप वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अंधर तक जरूर देखें क्योंको दोसों इनमें आप शबी महत पुंजार कारी को जानेंगे किया श्मय आपको किने चत्रों को लेकर शालतर दरेने होंगी, कौने शे कारें आपको लाप की उपरायापत होगी भगवान शनदेव के सिरुबाज शी आपके घर की महौशल में पारो जुम्म क्या क्या शुदार होंगी तो दोसों अंतर तक दिखेगा उश्रे पहले दोसों जो वेक्टी वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में शच्चे मंशे जाई शन्रे भीखेगा गुरोजी का और भगवान शन्रे देप का शीदा शिरबात प्राप करेगा तो दोसों जरू लिखेगा और यदि आप च अकात्मक परविडिते के लोगों के शाहत समय वहतित करने से आपका शमाजिक दायरा बढ़ेगा आप भावनातों ग्रूप से श्वेंग को ससक्त मैसुष करने वाले हैं दोस्तों यश्र में सभी परिशानियों का अहल आप बोदी मता और विवेक परिके से ढूंड करें और जोस्तों यसी में आप अप अच्छी सप्लताओं को प्राठ्ट करने में बी काम्याप रहने वाले हैं और इसको पूराहतों खिके अगर आपक शाल्धाने को बहुंड करते तो दोस्तों यस्रमें जल्दवाज में ली уб़े और फिशले बदलने पर सकते हैं कि दोस दोस्तों आपको बतादे कि यदि आप परिस्तीती कि नहीं नहीं मिल रही हैंससरे ऑधिक बढ़ रहे हैं को वक्त पर नपूरा होने कि विज़शे आपको अधित तराव का भी शामना ये शमय करना पड़ सकता है और दोस्तों इसको प्राथ ये शमय आपको बता दें कि कि किसी भी वरकार की शमस्या का शमाधान निकालने के लिए जो समय होंगे उत्तम समय होगे इसलिए दोस्तों प्यारस्त रहें पिछले को शमे से जो भी दिरिग काली नियुजनाई बनाई थी दोस्तों उन लक्षियों को हसल करने का उचित शमे होगा युवा वर्गों को भी ये शमे कोई अच्छी सवलता हसल होने से आत्मिश्वास भी आपका बढ़ने वाले हैं शादी दोस्तों यश्मे ध्यान रखें कि आपकी भावनों तता उदरता का गलत फायदा भी कोई उठा शकता है आर्तिक रूप से कुछ उल्जन तता समस्याई उभरेगी दोस्तों किसी के शाथ शंपर का स्थाबित करने का जो आपका सोच है इसमे अच्छा है लेकि दोस्त यश्मे यवजना के अनुषार ही काम को पुरा करने की जित को दूर रखना आपके लिए बैर होगा इसको प्रांथोर याश्मे आपके के समयोंगे धन के मामल मैं सिरिष्ट समय होगा धर में शुदार समंदी को युजनाएं बनाते समय वास्तु के नियमों का आप अवश्य पालन करें रोचक तथा ज्यान वर्दक साहित पढ़ने में कुछ समय वहितित करें ये आपके लिए बैतर होगा तथा आप अपने आपको तराव मुख दिश्य से ना पढ़ें दोस्तों इससे जो है खुद की महानाने भी होना समभ होगा पारिवने जुमदारियां भी यश्मे बढ़ने वाली है परंतु आप उन्हें निमाने में सक्षम भी रहेंगे वहान का परियोग शावधानी पुरवक करें अगर इस्तमाल ना ही करें तो आपके लिए ज्यादा उचित रहेगा और इश्कुप्राण दोस्तों यश्में आपके लिए श्मय होंगे दोस्तों आपको बता दे घर में कोई धार्मिक कारिक करने की युजना बन सकती है आपके समाजिक और धार्मिक दोनों कारियों में रूची बढ़ने लगेगी लोगे शा सक्चम रहेंगे दोस्तों आपको पता दे कि अपने आजपास के सकार्तमक लोगों के साथ कुछ शमय वहतित करने से आपको अपने मांस्यक रूप से बहुत हलका फुलका अपमें हैसूस करेंगे शंदार समय इससे वहतित होगा और इसको प्रांदों सहेश्र में आप जो ह सकती है और इसको प्रांदों समय आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि काम से समधित भाग दोड याज में बढ़ सकती है काम भले ही परगति के ओर जा रहा है फिर भी दोस्तों सहत का आपको ध्यान रखना चाहिए यह शुमय आपको बता दे कि अपनी छमता से अधिक म बात करें तो दोस्तों यह शुमय आपको बता दे कि कारी शेतर में काम में कुछ रुकावटें भी आशकती है कुछ अनभिवी व्यक्ति की शलाह का अनुशरन आवस्ट करें शेर बजार तदा तेजी मंदी से तालुक रखने वालों के लिए सावधानी आवस्ट रखें द यह में शबी काम सुचारू रुप से चलते भी रहेंगे प्रदू दोस्तों दूसरों पर निर्वेर रहने की आपक्षा श्वयंगी कारी को निप्टाने का प्रयाश करें तभी आप जाकर शपलताओं को प्राप्त करेंगे आप उनी योगता के नुश्वार उच्चतर प आपके लिए वायशाय की संबंदी अपनी जो है कारी प्रणाली में जो परिवर्तन किये हैं उनका उच्चत प्रणाम भी यह में हासिल होने वाले हैं तो दोस्तों नोकरी में लक्ष्चतर प्राइड को पूरा करने का दबाप यह में आपके उपर बना रहेगा दोस्तों करेंगे तो ऑसिश भलता को हसिल करेंगे और इन पर आपखरा उतरेंगे और दोस्तों इसकी पराद हीरेंगे piramook कारे ऑदिवर्त के लाप कर्यांगे लेगे लेकिं जल्दी कम्याबी की चाह में गलत रास्ते का सुनाओं ना करें राज्चkee का बादाई भी उत्पन हो शकती है अधिकतर महत्पुर्ण कारे दोपरिक से पहले ही आपने उटाले तो आपके लिए उचीद रहेगा इसको प्रांद दोस्तों में अगर आपकी लव लाइप के लिए कर बात करें तो दोस्तों ये पती पत्नी के शंबंद मदू रहेंगे प्र किसी भी पारिवरेक शंबंद के विवाष्वमंदी कोई उत्तम रिस्ता भी आ सकता है और इसको प्रांद दोस्तों ये रहेंगे आपके पारिवरेक जिवन के लिए जसे मोंगे दोस्तों आपको बता दें कि पती पत्नी के बीच किसी बाहरी व्यक्तिकों जशे गलत फ्मि रखना ये आपके लव लाइफ के लिए जरूरी होंगे और इसको प्रांद दोस्तों ये अगर आपकी श्वास को लेकर बात करें तो दोस्तों खांसी जुखा मुअफिर अलर्जी से दिक्कत रह शकती है ठंड से अपना बचाव करें तथा प्राकिर्तिक चीजों का अधिक स सेवन करें अधिक सदी उप्योग करें ये आपके श्वास के लिए बैतर होने वाले हैं और इसको प्रांद दोस्तों में घ्यास वायू आदी के वज़े से जोड़ों में दर्दों अपनी बेचानी की समस्या भी रह सकती है अपने खांपान को वैस्तित रखना ये श्वास के लिए बैतर होगी